हेलो दोस्तों, मैं हूँ Prabha. मेरे चैनल recipes with Prabha में आपका स्वागत है। आज बनाते हैं मार्केट जैसी गुजिया घर में ही, बिना सांचे के, हाथों से ही। तो चलिए फटाफट रेसिपी शुरू करते हैं। हमने एक बाउल लिया है और एक कटोरी ली है। उस कटोरी से हम चार कटोरी मैदा डाल लेते हैं। मैदा आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हो। और इसमें हम आधा कटोरी घी डालते हैं। आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन मैंने घी का इस्तेमाल किया है। घी से बहुत अच्छे बनते हैं, इसीलिए मैंने घी का ही इस्तेमाल किया है। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मैदे के रेशे रेशे तक इसको अच्छे से मिला देते हैं ताकि हमारी गुजिया बहुत ही खस्ता बने, बहुत ही बेहतरीन बने। ये देखिए, घी हमारा अच्छे से मिल चुका है। अब हम इसमें पानी डालते हैं और इसका अच्छा सा एक डो तैयार कर लेते हैं। हमें ज़्यादा गीला नहीं करना है आटा, सख्ती रखना है। तो हम आटा तैयार कर लेते हैं अपना। आटा तैयार हो चुका है हमारा। अब हम इसको ढक के साइड कर देते हैं। हमने खोया लिया है और हमने गैस में एक पैन चढ़ा रखा है। अब हम खोया इसमें डाल देते हैं और थोड़ा सा इसको भून लेते हैं। ज़्यादा नहीं भूनना है हमें इन्हें। तो ये खोया मैंने घर में ही बनाया है। इसकी रेसिपी मैंने अपने चैनल में अपलोड भी की है। तो देखिए, खोया हमारा तैयार हो चुका है। इसमें से घी निकलना शुरू हो चुका है। ये दो ही मिनट में तैयार हो चुका है। ये देखिए कितना सारा घी निकला है। बाज़ार वाले खोए से इतना घी नहीं निकलता है, ये घर का ही है। तो खोया हमारा अच्छे से भुन चुका है और ये तैयार हो चुका है। ये देखिए, गैस हम बंद कर देते हैं और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तो खोया हमारा लगभग थोड़ा ठंडा हो चुका है। अब हमने गैस में एक पैन चढ़ा रखा है, उसमें हम आधी कटोरी काजू लेते हैं और आधा कटोरी बादाम। इनको हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। आधा कटोरी हमने बूरा ले, ले रखा है नारियल का, इसको भी रोस्ट कर लेते हैं। ज़्यादा नहीं भूनना है हमें इन्हें। अब हम इसमें डाल देते हैं खोया। तो खोया डाल के इसको मिक्स कर लेते हैं। इलायची का पाउडर डालते हैं, बहुत अच्छी खुशबू आती है और टेस्ट भी अच्छा आता है। तो ये हमारे तैयार हो चुके हैं। अब हम एक कढ़ाई लेते हैं और चाशनी तैयार करते हैं। एक कटोरी हमने पानी लिया है, उसी कटोरी से हमने डेढ़ कटोरी चीनी लिया है और इसको हम गैस पे चढ़ा देते हैं। गैस हमने ऑन कर दिया है, दो इलायची डाल दी है। आटा हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इसकी छोटी छोटी लोई बनाते हैं और इसको बेल लेते हैं। हम इसको बेल लेते हैं और एक कटोरी से इसको काट लेते हैं। इसका गोल शेप दे देते हैं।
साइड के पीसेस हम इस अलग कर देते हैं। ये तैयार हो चुका है। अब हम इसमें अपना मसाला डालते हैं। कटोरी में हमने ठंडा पानी लिया है और साइड से पानी लगा लेते हैं ताकि ये अच्छे से बंद हो जाए। अब हम इसको फोल्ड कर देते हैं और अच्छे से इसको साइड से दबा के चिपका देते हैं। इसके साइड को अच्छे से हम दबा देते हैं और एक पहला कोना पकड़ के एक कोने के ऊपर एक कोना चढ़ा देते हैं। हल्का सा हम आगे को खींचेंगे, फिर उसको बंद कर देते हैं। थोड़ा सा खींचेंगे, फिर इसको ऐसे ही बंद कर देते हैं। तो ये देखिए, एक डिज़ाइन जैसी आ जाती है। थोड़ा सा हल्का सा आगे को खींच के दबा देना है। ये देखिए, तैयार हो चुका है। आप ऐसे ही बना सकते हैं। हम दूसरा गुजिया भी ऐसे बना लेते हैं। पहला कोना हल्का सा पकड़ना है, फिर उसको दबा देना है। दूसरे अंगूठे से थोड़ा सा उसको दबा देना है। ये देखिए, बहुत इजी है, लेकिन हम भी कभी-कभी बनाते हैं तो इसीलिए इतनी जल्दी नहीं बना पाते हैं। ये देखिए, तो इसकी डिज़ाइन आ चुकी है। आप इसको इजीली बना सकते हैं। गुजिया हमारी तैयार हो चुकी है। हम सारी गुजिया बना के इसको ढक देते हैं। ये देखिए, चाशनी हमारी तैयार हो चुकी है। हमें ज़्यादा इसको चिपचिपा नहीं करना है, हल्का ही चिपचिपा बनाना है। गैस पे हमने तेल रखा है, वो गर्म हो चुका है। ज़्यादा गर्म नहीं करना है, हल्का ही करना है। मीडियम फ्लेम में इनको तल देते हैं। ये देखिए, तो गुजिया को हम ऐसे ही तल देते हैं। इनको हमने पलट दिया है, कलर इनका चेंज हो चुका है। गुजिया हमारी तैयार हो चुकी है। अब हम इस चाशनी में इसको डाल देते हैं। चाशनी हमारी गर्म है तो सारी गुजिया हम इसमें डाल देते हैं। एक चम्मच से इनके ऊपर चाशनी को डालते रहते हैं। ज़्यादा जगह नहीं है इसमें। ये देखिए, हमें इसे एक मिनट तक चाशनी में रखना है, ज़्यादा नहीं रखना है। ये देखिए कितने लाजवाब लग रहे हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बगल में बेल आइकन का बटन है, उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।